बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ बढ़ते जाओ। शिक्षा दर्शन। जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह शिक्षा विभाग Rajasthan सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम डीडी Rajasthan पर प्रसारित किया जा रहा है, जिसे सभी डीटीएच व केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है। नाम है शिक्षा दर्शन। इसके अंतर्गत आप कक्षा एक से बारह तक वीडियो के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आपको घर बैठे सप्ताह के प्रथम पाँच दिन सभी विषयों की विषय वस्तु अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रत्येक शनिवार को विभिन्न क्षेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ साथ मनोरंजक कहानियों व कठपुतली के खेल का भी आनंद ले सकेंगे। Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वावधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के लिए प्रतिदिन सवा तीन घंटे के लिए शैक्षिक प्रसारण किया जा रहा है, जिसमें कक्षा नौ से दस के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छः से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक शैक्षिक कार्यक्रम प्रसारित होगा।
बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ में संस्कृत विषय में बुक शेमुषी प्रथमो भागः से स्वर्ण काकः व अंग्रेजी विषय में poem no man are foreign व कक्षा दस में सामाजिक विज्ञान विषय में जल संसाधन भाग पाँच छः।
विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हम जानेंगे सेमुषी प्रथमो भाग के द्वितीय पाठ स्वर्णकाक है के शेष बचे हुए प्रश्नों को। उन शेष बचे हुए प्रश्नों में हम जानेंगे सर्वप्रथम प्रश्न निर्माण और फिर प्रत्यय के बारे में। तो चलिए विद्यार्थियों, शुरू करते हैं आज की कक्षा और सर्वप्रथम हम जानते हैं प्रश्न निर्माण। विद्यार्थियों, हमारे पास पहला प्रश्न है कि स्थूल पदान्यधिकृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। सबसे पहले हम इस प्रश्न को अच्छे से अध्ययन करते हैं और फिर आगे की प्रक्रिया को देखते हैं। हमारे पास है विद्यार्थियों स्थूल पदानि अधिकृत्य, अर्थात जो स्थूल पद हैं उनको आधार मानकर हमें प्रश्न निर्माण करने हैं। अब हमारे पास स्थूल पद कौन से हैं विद्यार्थियों? हमारे पास स्थूल पद है, जैसे इस प्रश्न में है निर्धना स्त्री, इसको आधार मानकर हमें प्रश्न निर्माण करने हैं। विद्यार्थियों, किसी भी सामान्य वाक्य को प्रश्नवाचक वाक्य बनाने के लिए हमें किम सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करते हैं। किम सर्वनाम शब्द तीनों लिंगों के अंदर उपस्थित हैं या प्रयुक्त किए जाते हैं। तो विद्यार्थियों, हमारा प्रश्न जिस लिंग, विभक्ति एवं वचन में होगा, हमें उसी प्रकार से किम सर्वनाम शब्द का प्रयोग उसी विभक्ति, उसी वचन और उसी लिंग के अनुसार करना है। तो शुरू करते हैं विद्यार्थियों। सबसे पहले हमारा प्रश्न है कि ग्रामे निर्धना स्त्री अवशत, गाँव में निर्धन स्त्री रहती थी। अब हमारा जो प्रश्न निर्माण है हमें यहाँ से लेना है स्थूल पद से। अब स्थूल पद के अंदर सर्वप्रथम हमें तीन चीजों का ध्यान रखना है। यह किस लिंग का है, किस विभक्ति का है और किस वचन का है। ठीक है विद्यार्थियों, हमें तीन चीजें जाननी है, किस लिंग का है, किस विभक्ति का है और किस वचन का है। यह जानने के बाद उसी पद के अनुसार हमें किम सर्वनाम के लिंग, विभक्ति और वचन का प्रयोग कर इसे प्रश्न बनाना है। तो चलिए विद्यार्थियों, सर्वप्रथम जानते हैं हम, यह निर्धना स्त्री है, हमें स्त्रीलिंग, यह किस लिंग के अंदर है? स्त्रीलिंग के अंदर। कौन सी विभक्ति है विद्यार्थियों? यह है प्रथमा विभक्ति। और किस वचन के अंदर है? यह है एक वचन के अंदर। अब हमें किम, किम सर्वनाम शब्द के उसी लिंग, विभक्ति और वचन का प्रयोग करना है। तो विद्यार्थियों, हमारे पास किम सर्वनाम स्त्रीलिंग शब्द यहाँ लिखे हुए हैं। प्रथमा विभक्ति है और शब्द क्या है? का, के, कहा। यह एक वचन में, यह द्विवचन में और यह बहुवचन में। अब हमें कौन सा वचन प्रयोग करना है विद्यार्थियों? आप बताइए कौन सा वचन प्रयोग करना है? हमें एक वचन प्रयोग करना है। तो हमारा एक वचन क्या होगा? का। तो हमारा उत्तर होगा का। तो ग्रामे का अवसत, गाँव में कौन रहती थी। अब द्वितीय प्रश्न की ओर। द्वितीय प्रश्न है विद्यार्थियों, स्वर्ण काकम निवारयंती बालिका प्रार्थयत। सोने के कौवे को दूर हटाती हुई बालिका प्रार्थना करती है। अब हमारा जो प्रश्न बनाना है वह स्थूल पद है स्वर्ण काकम। उसी प्रक्रिया को हमें अपनाना है विद्यार्थियों, और उसी प्रक्रिया के दौरान सर्वप्रथम हमें यह जानना है यह किस लिंग का है, किस विभक्ति का है और किस वचन का है।
तो देखिए विद्यार्थियों, सर्वप्रथम हमें यह जानना है कि किस लिंग का है, यह है विद्यार्थियों पुल्लिंग का। विभक्ति कौन सी है विद्यार्थियों इसमें? द्वितीय। और वचन कौन सा है इसमें? एक वचन। अब हमें किम सर्वनाम शब्द के पुल्लिंग के द्वितीय एक वचन का रूप यहाँ लिखना है। अब हमारे पास है किम सर्वनाम पुल्लिंग शब्द, द्वितीय विभक्ति, उसके एक वचन को हमें यहाँ लिखना है। किम, कम, कौ और कान, यहाँ पर हमारे को यह दिया हुआ है। तो अब विद्यार्थियों हमारा उत्तर क्या होगा? अब हमारा उत्तर होगा विद्यार्थियों कम, अर्थात हमें कम यहाँ लिखना है। कम लिखने के बाद में कम निवारयंती बालिका प्रार्थयत, किसको दूर हटाती हुई बालिका प्रार्थना करती है। अब विद्यार्थियों इसमें एक विशेष बात का और ध्यान रखना है। वह चौथी विशेष बात क्या है विद्यार्थियों, कि हमें अंत के अंदर जो चिन्ह है वह प्रश्नवाचक लगाना है। अब हमें प्रश्न निर्माण के समय चार चीजों की आवश्यकता है। सर्वप्रथम हमें यह जानना कि वह किस लिंग का है, फिर किस विभक्ति का है, किस वचन का है, और वह जानने के बाद में अंत में वाक्य के क्या एक प्रश्नवाचक चिन्ह भी हमें बदलना है। तो चलिए विद्यार्थियों अगला प्रश्न शुरू करते हैं। हमारे पास अगला प्रश्न है विद्यार्थियों, सूर्योदयात पूर्वमेव बालिका तत्रोपस्थिता। सूर्योदय से पहले बालिका वहां उपस्थित हो जाती है। अब हमें स्थूल पद इसके अनुसार प्रश्न निर्माण करना है। वही तीन बातें, यह किस लिंग का है, किस विभक्ति का है और किस वचन का है, ये तीन बातें हमें जाननी है। सर्वप्रथम हम ये जानते हैं विद्यार्थियों, यह पुल्लिंग का शब्द है। विभक्ति कौन सी है इसमें विद्यार्थियों? इसमें पंचमी विभक्ति है। और वचन कौन सा है विद्यार्थियों? एक वचन। अब किम सर्वनाम शब्द का हमें पुल्लिंग के अंदर पंचमी विभक्ति एक वचन का रूप इसके प्रश्न के रूप में लिखना है। तो हमारे पास है किम सर्वनाम पुल्लिंग शब्द, पंचमी विभक्ति और एक वचन के अंदर हमारे पास है कस्मात्, द्विवचन में है काभ्याम और बहुवचन में है केभ्य। तो हमारा उत्तर क्या होगा? हमारा उत्तर होगा कस्मात्।
अब प्रश्न पूरा बन गया है विद्यार्थियों। कस्मात् पूर्वमेव बालिका तत्रोपस्थिता, किससे पहले बालिका वहां उपस्थित होती है। और अंत में क्या लगाना है? अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगाना है। विद्यार्थियों, अब हमारे पास अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है, बालिका निर्धन मातु दुहिता आसीत। बालिका निर्धन माता की पुत्री थी। अब विद्यार्थियों, हमें देखना है कि इस शब्द के आधार पर हमें प्रश्न निर्माण करना है। अब सर्वप्रथम हम वही प्रक्रिया अपनाएंगे। पहला, यह किस लिंग का है, किस विभक्ति का है और किस वचन का है, यह हमें देखना है। तो चलिए विद्यार्थियों, देखते हैं सर्वप्रथम हम यह किस लिंग का है। निर्धन मातु ऋकारांत है, इसलिए यह है स्त्रीलिंग का। विभक्ति कौन सी है विद्यार्थियों इसमें? इसमें है षष्ठी विभक्ति। और वचन कौन सा है? एक वचन। अब विद्यार्थियों, हमें किम सर्वनाम शब्द के स्त्रीलिंग के षष्ठी विभक्ति एक वचन का रूप हमें यहाँ लिखना है और प्रश्न निर्माण करना है। तो चलिए हम देखते हैं किम सर्वनाम स्त्रीलिंग शब्द पंचमी विभक्ति यहाँ लिखी हुई है, यह गलत है। अतः अब हम देखते हैं कि हमारे पास जो किम सर्वनाम शब्द है उसके अंदर षष्ठी विभक्ति स्त्रीलिंग एक वचन में क्या रूप बनता है। तो वहां रूप बनता है विद्यार्थियों कस्याः। तो हमारा उत्तर क्या होगा विद्यार्थियों? कस्याः। तो पूरा पद क्या बना? बालिका कस्याः दुहिता आसीत। बालिका किसकी पुत्री थी? बालिका कस्या दुहिता आसीत। यह रूप हमारे पास प्रश्न के रूप में बनकर आता है और अंत में हमें क्या करना है? प्रश्नवाचक चिन्ह लगाना है। तो चलिए विद्यार्थियों, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारे पास में, लुब्धा वृद्धा स्वर्णकाकस्य रहस्यम अभिज्ञातवती। जो लोभी वृद्धा थी वह स्वर्णकाक के रहस्य को जान गई। अब हमारा प्रश्न कहां से विद्यार्थियों? यहां से। उसके लिए वही तीन प्रक्रियाएं, सबसे पहले लिंग, फिर उसके बाद विभक्ति और फिर उसके बाद में वचन। इन तीनों चीजों को हमें चाहिए। तो हम देखते हैं लिंग कौन सा है, पुल्लिंग है, विभक्ति कौन सी है, षष्ठी विभक्ति है, और वचन कौन सा है, एक वचन। तो हमारा उत्तर किम सर्वनाम शब्द के अंदर कौन सा लिंग होना चाहिए? पुल्लिंग।
षष्ठी विभक्ति और एक वचन। तो चलिए विद्यार्थियों, किम सर्वनाम, पुल्लिंग शब्द, षष्ठी विभक्ति में कौन कौन से रूप बनते हैं? कस्य, कयो, केशाम। तो हमारा उत्तर क्या होगा एक वचन के हिसाब से? कस्य। तो लुब्धा वृद्धा कस्य रहस्यम अभिज्ञातवती, अर्थात जो लोभी वृद्धा थी किसका रहस्य जान गई। यह हमारा प्रश्न निर्माण का प्रश्न पूरा होता है। अब विद्यार्थियों, अब हम आगे का प्रश्न देखते हैं। आगे हमारे पास प्रश्न है विद्यार्थियों, प्रकृति प्रत्यय संयोगम कुरुत, अर्थात जो प्रकृति और प्रत्यय है उसका संयोग करना है और किस प्रकार से? पाठात चित्वा वालिकत, पाठ से चुनकर लिखो, ऐसा प्रश्न हमें कह रहा है। अब सर्वप्रथम विद्यार्थियों, हम यह जानने का प्रयास करते हैं कि सबसे पहले तो प्रत्यय किसे कहते हैं। एक सामान्य रूप से आपने पिछली कक्षा में प्रत्यय को जाना होगा, कक्षा आठ के अंदर आपने जाना होगा, फिर भी हम यहाँ एक बार प्रत्ययों के बारे में जानते हैं और उसका स्मरण करते हैं। तो विद्यार्थियों, प्रत्ययों को जानने से पहले सर्वप्रथम हमें जानना है क्रिया। अब विद्यार्थियों, आप मुझे बताइए क्रिया किसे कहते हैं, अर्थात क्रिया की क्या परिभाषा होती है। क्रिया की परिभाषा होती है विद्यार्थियों, जिस शब्द में कार्य का होना व करना पाया जाता है उसे क्रिया कहते हैं। जैसे जाना, आना, खाना, पीना, वह हम लिखते हैं। जैसे हमारे पास है जाना, खाना, पढ़ना, यह सब क्या है विद्यार्थियों? क्रियाएं हैं। और इन्हीं ही क्रियाओं को संस्कृत के अंदर क्या कहते हैं? धातु। क्या कहते हैं विद्यार्थियों? धातु। आपको समझ में आ रहा है क्या कहते हैं क्रिया को? धातु। अब वो धातु किस प्रकार से है? देखो, जाना को कहते हैं गम धातु, खाने को कहते हैं खाद धातु और पढ़ने को कहते हैं पठ धातु। अर्थात ये सब धातुएं हैं। ये कहता है कि यदि अगर इस धातु के पूर्व में कुछ लगता है तो उसे उपसर्ग कहते हैं। जैसे हमारे पास एक धातु हमने ली गम, अगर उससे पूर्व कुछ लगा हुआ है तो उसे कहते हैं उपसर्ग। क्या कहते हैं विद्यार्थियों? उपसर्ग। और अगर बाद में कुछ लगा हुआ है तो उसे कहते हैं प्रत्यय। अर्थात किसी भी धातु के यदि अगर पूर्व में जो लगा हुआ है उसे कहेंगे उपसर्ग, और उस धातु के अगर बाद में कुछ लगा हुआ है तो उसे कहेंगे हम प्रत्यय। तो विद्यार्थियों, हम देखते हैं कि जो उपसर्ग है वह कौन से हैं, प्रत्यय हैं वह कौन से हैं, उनको हम जानने का प्रयास करते हैं। तो चलिए विद्यार्थियों, उपसर्ग और प्रत्यय। धातु के बारे में हमने थोड़ा सा जान लिया है। धातु किसे कहेंगे? क्रिया को कहेंगे। अब उस धातु के पूर्व में जो लगा होता है उसे कहते हैं उपसर्ग। और हमारे संस्कृत के अंदर 22 प्रकार के उपसर्ग दिखाए गए हैं, लिखे गए हैं। और प्रत्यय, प्रत्ययों को तीन प्रकार से बांटा गया है, कृत प्रत्यय, तद्धित प्रत्यय और स्त्री प्रत्यय। प्रत्ययों को किस प्रकार से बांटा गया है विद्यार्थियों? कृत प्रत्यय, तद्धित प्रत्यय और स्त्री प्रत्यय। यह हमने प्रत्ययों के विषय में एक सामान्य सी जानकारी प्राप्त की है। प्रत्ययों के विषय में विस्तृत जानकारी जब हम प्रत्यय के बारे में ही पढ़ेंगे तब इनकी जानकारी विस्तृत रूप से लेंगे। तो चलिए विद्यार्थियों, अब हम हमारे प्रश्न को आगे बढ़ाते हैं और पढ़ते हैं। हमारे पास है विद्यार्थियों, प्रकृति प्रत्यय संयोगम कुरुत पाठात चित्वा वा लिखत। प्रकृति और प्रत्यय है, यह प्रकृति है, यह प्रत्यय है, इनको एक साथ करना है, संयोग करना है और लिखना है। कहां से लिखना है? पाठ से, जो हमारा पाठ है स्वर्ण काक, उससे चुनकर हमें लिखना है। अब देखो विद्यार्थियों, हमारे पास यहाँ है ल्यप, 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 त्वा, त्वा और तमप, ये सब प्रत्यय हैं। अब हम इनके बारे में थोड़ा-थोड़ा जानते हैं और इस प्रश्न को हल करते हैं। सर्वप्रथम विद्यार्थियों, हम ल्यप प्रत्यय को जानने से पूर्व त्वा प्रत्यय को जानते हैं। अब आपको यह बोलने में बड़ा दिक्कत महसूस कर रहा होगा, त्वा प्रत्यय कैसे बोलेंगे, तो आप विद्यार्थियों इसका अभ्यास कीजिए। त्वा या फिर इसे ई से शुरू कर करे बोलिए इक्त्वा। क्या बोलेंगे? या तो त्वा या फिर इक्त्वा। ठीक है, चलो विद्यार्थियों, अब इसको हम जो लिखा हुआ है हमारा, उसको हम एक बार अध्ययन करते हैं और समझते हैं कि क्या है। जब एक ही कर्ता दो क्रियाओं को निरंतरता से करता है तब पहले वाली क्रिया की धातु से त्वा प्रत्यय हो जाता है। एक ही कर्ता, हमारे पास यह कर्ता है राम, दो क्रियाओं को पढ़ करके और जा करके, अर्थात हमारे पास दो क्रियाएं हैं, यहां पर पढ़ना और जाना, तब पहले वाली क्रिया की धातु से क्त्वा प्रत्यय हो जाता है। अर्थात ये जो क्रिया पहले हुई है इससे क्या होगा? क्त्वा प्रत्यय। अब हमने देखा है कि जो पढ़ना है उसे पठ धातु के रूप में जानते हैं, अब इससे क्त्वा प्रत्यय हो जाता है।
अर्थात जिस क्रिया के साथ करके जुड़ा हुआ हो, ये जुड़ा हुआ है करके, उस क्रिया में त्वा प्रत्यय हो जाता है। वही बात भाई, पठ धातु के अंदर त्वा प्रत्यय हो जाएगा। त्वा प्रत्यय में क की संज्ञा होने के बाद त्वा शेष रहता है। अब ये कह रहा है कि जो त्वा प्रत्यय है उसके अंदर क की संज्ञा होकर त्वा शेष रहता है, अर्थात त्वा ही बचेगा। अब इत संज्ञा होने का तात्पर्य है विद्यार्थियों कि इत संज्ञा होने के बाद उस वर्ण का लोप हो जाता है। अब यह इत संज्ञा क्यों होती है, लोप क्यों होता है? वह इसलिए होता है विद्यार्थियों कि संस्कृत के अंदर जो कुछ विशेष कार्य करने होते हैं उनके लिए एक अलग समूह बनाया जाता है। उस समूह के लिए ही इस प्रकार के लोप किए जाते हैं, इस प्रकार ताकि वह सभी कार्य उस लोप किए हुए वाक्य के अंदर, पद के अंदर किए जा सके। इस इसलिए यहाँ पर लोप किया गया है। अब हमारे पास त्वाशेष रहता है, ऐसा यह कह रहा है। तो चलिए विद्यार्थियों, इस वाक्य को अपन संस्कृत के अंदर एक बार बनाते हैं। तो सब बनेगा हमारा रामः पठित्वा गच्छति, यह हमारा वाक्य बनता है। अब जो हमारे जो पाठ के अंदर प्रश्न पूछे गए हैं वह त्वा प्रत्यय से संबंधित दो प्रश्न है, दृश्य धातु और त्वा प्रत्यय। तो क्या रूप बनेगा विद्यार्थियों? दृष्ट्वा। बोलिए एक बार, आप अगर बोलने का अभ्यास करेंगे तो ही आप इसको समझ पाएँगे, अन्यथा आप इसे समझ भी नहीं पाएँगे और बोल भी नहीं पाएँगे। तो दृश्य धातु है, त्वा प्रत्यय है, क्या बनेगा? दृष्ट्वा। शी धातु त्वा प्रत्यय क्या बनेगा? शयित्वा। अब विद्यार्थियों हम ल्यप प्रत्यय के बारे में जानते हैं। ल्यप प्रत्यय क्या होता है विद्यार्थियों? सामान्यतः धातु से पूर्व किसी उपसर्ग के रहने पर त्वा के स्थान पर ल्यप प्रत्यय हो जाता है। इसका अर्थ भी वही रहेगा जो त्वा प्रत्यय का था। ल्यप प्रत्यय में ल एवं प की संज्ञा होने के बाद यह शेष रहता है। चलिए विद्यार्थियों हम देखते हैं कि हमारे पास में यह लिखा हुआ है लोक, लोक मूल धातु है, ठीक है। उससे पहले जो विसर्ग लगा हुआ है, जो लगा हुआ है यह विसर्ग है, हम जानते हैं, और जो बाद में लगा हुआ है उसे प्रत्यय कहते हैं। अब ये कह रहा है कि इस प्रत्यय के अंदर ल व प की संज्ञा हो जाए, ल प, ठीक है, ल की संज्ञा प की संज्ञा, बचा क्या? य।
अब हमें यह पता चल गया कि ल्यप प्रत्यय के अंदर यह शेष रहता है और क्या आता है उसके अंदर, यह कहता है कि इसमें किसी भी उपसर्ग में पूर्व में कोई ना कोई उपसर्ग यहाँ पर रहेगा, अर्थात यहाँ पर उपसर्ग उपस्थित है, बाद में ल्यप प्रत्यय है, तो हमारा पद क्या बनेगा? विलोक्य। वि उपसर्ग, लोक धातु और ल्यप प्रत्यय, पद क्या बना? विलोक्य। इसके बाद नि उपसर्ग, क्षिप धातु, ल्यप प्रत्यय, निक्षिप्य। आ धातु, आ आ धातु है या विद्यार्थियों विसर्ग है? आ क्या है विद्यार्थियों? आ उपसर्ग है। क्या है? उपसर्ग। गम क्या है? धातु है, और बाद में क्या है? ल्यप प्रत्यय। तो हमारा पूरा पद क्या बनेगा? आगत्य। आ उपसर्ग, गम धातु, ल्यप प्रत्यय, आगत्य। अब यहाँ पर हमें फिर से एक बार स्मरण करना है कि ल्यप प्रत्यय के अंदर धातु से पूर्व क्या आएगा? उपसर्ग आएगा। और ल्यप प्रत्यय के अंदर किसकी संज्ञा होगी? ल की और प की। शेष क्या बचेगा? य। अगला हमारा प्रत्यय है विद्यार्थियों तुमुन प्रत्यय। तुमुन प्रत्यय किस अर्थ में होता है यह हम सामान्य रूप से जानते हैं कि भविष्यत अर्थ में क्रियार्था क्रिया के आगे होने पर मुख्य क्रिया में तुमुन प्रत्यय हो जाता है। अब हमारे पास पहला प्रश्न ही ये आता है कि क्रियार्था क्रिया क्या होती है। तो विद्यार्थियों क्रियार्था क्रिया किसे कहते हैं कि मुख्य क्रिया के लिए की जाने वाली क्रिया को क्रियार्था क्रिया कहा जाता है। अर्थात दो क्रियाएं होगी, एक मुख्य क्रिया होगी और उस मुख्य क्रिया के लिए किया जाने वाला कार्य क्रियार्थ कार्य होगा। जैस, जैसे देखिए विद्यार्थियों, वह पढ़ने के लिए जाता है, दो है क्रियाएं, पढ़ना और जाना। अब मुख्य क्रिया क्या है? मुख्य क्रिया है विद्यार्थियों पढ़ना, क्योंकि वह किसके लिए जा रहा है? पढ़ने के लिए जा रहा है। तो इसका कहने का तात्पर्य यह है कि मुख्य क्रिया के लिए की जाने वाली क्रिया को क्रियार्थ क्रिया कहा जाता है। अर्थात अब हमारे पास में यहाँ क्रियार्थ क्रिया कौन सी है? जो मुख्य क्रिया के लिए की जाने वाली क्रिया है। अर्थात मुख्य क्रिया पढ़ना है और क्रियार्थ क्या है? जाना। इस वाक्य में मुख्य क्रिया पढ़ना है और उसकी सहायक क्रिया जाना क्रियार्थ क्रिया है। अतः मुख्य क्रिया पढ़ने पढ़ना में तुमुन प्रत्यय होगा, अर्थात पढ़ना है उसमें तुमुन प्रत्यय होगा। सामान्य रूप से जिस क्रिया के साथ के लिए जुड़ जावे उस क्रिया में तुमुन प्रत्यय होगा। तुमुन प्रत्यय में तुम शेष रहता है, जैसे रुद और तुमुन रोदितुम।
अब विद्यार्थियों, इसको हम धैर्य से एक बार फिर से वापस पढ़ते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। हमारे पास दो है, क्रियार्था क्रिया और मुख्य क्रिया। क्रियार्था क्रिया किसे कहते हैं और मुख्य क्रिया किसे कहते हैं? यह कहता है कि हमारे पास में एक वाक्य था कि वह पढ़ने के लिए जाता है। यह वाक्य हमारे पास था। अब ये कहता है कि इस वाक्य में मुख्य क्रिया क्या है? पढ़ना। और उसकी सहायक क्रिया क्या है? जाना। अतः मुख्य क्रिया पढ़ना में तुमुन प्रत्यय होगा। जो पढ़ना है उसमें तुमुन प्रत्यय होगा। और जो सामान्य रूप से जिस क्रिया के के लिए जुड़ जावे उस क्रिया में तुमुन प्रत्यय होगा। अर्थात ये वही बात कह रहा है कि पढ़ने के लिए, तो के लिए यहाँ इसके साथ जुड़ गया पढ़ने के साथ में, तो इसमें क्या होगा? तुमुन प्रत्यय होगा। और उदाहरण उन्होंने दिया है रुद धातु तुमुन प्रत्यय क्या बनेगा? रोदितुम। अब हमारे पास है विद्यार्थी तम प्रत्यय, जहां पर अनेकों में से किसी एक की श्रेष्ठता दिखाई जा रही हो वहां तम प्रत्यय होता है। क्या प्रत्यय होता है विद्यार्थियों? तम प्रत्यय। तमप में तम शेष रहता है, इसके रूप तीनों लिंगों में चलते हैं। तो हमारे पास देखिए उदाहरण है लघु धन तमप लघुत्तमः। अब ये कह रहा है कि इसके रूप तीनों लिंगों में चलेंगे, तो पुल्लिंग के अंदर लघुत्तमा, स्त्रीलिंग के अंदर लघुत्तमा और नपुंसक लिंग के अंदर लघुत्तमम, जो उदाहरण यहाँ हमारे पास लिखे हुए हैं। लेकिन इसका प्रयोग कहाँ होता है? जब बहुत सारे लोगों में से किसी एक को श्रेष्ठ बताने के लिए इस प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। यह हम प्रत्यय की प्रक्रिया जब हम प्रत्ययों के विषय में जानेंगे तब हम इसके बारे में और अधिक विस्तृत रूप से जान पाएंगे। अब हमारे पास सभी पद एक साथ हैं कि प्रकृति प्रत्यय संयोगम कुरुत पाठात चित्वा लिखत। अब हमने उनकी प्रक्रियाओं को जान लिया है, उनके बारे में भी जान ला, जान लिया है, प्रत्ययों के बारे में भी जान लिया है। अब हम इनको एक बार अध्ययन करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। हमारे पास में कहाँ उपसर्ग है, कहाँ धातु है और कहाँ प्रत्यय है, ये हम अब जान गए हैं। अब हमारे पास विउपसर्ग, लोक धातु, ल्यप प्रत्यय क्या बनेगा? विलोक्य। आपको विद्यार्थियों साथ के साथ बोलना है, यदि अगर आप बोलोगे नहीं तो इसको समझ ही नहीं पाओगे। तो आपकी ध्यान और दृष्टि इसी तरफ बना रहे और आप इसको बोलते रहें और समझते रहें। देखो, निउपसर्ग पूर्वक क्षिप धातु ल्यप प्रत्यय क्या बनेगा? निक्षिप्य। आ उपसर्ग पूर्वक गम धातु ल्यप प्रत्यय क्या बनेगा? आगम्य। दृश्य धातु क्त्वा प्रत्यय क्या बनेगा? दृष्ट्वा। शी धातु क्त्वा प्रत्यय क्या बनेगा? शयित्वा। और लघु और उसके आगे तमप क्या बनेगा? लघुत्तमम।
अब हमारे पास है प्रकृति प्रत्यय विभागम कुरुत। सबसे पहले है रोदितुम, रुद धातु तुमुन प्रत्यय, दृष्टवा दृश्य धातु त्वा प्रत्यय, विलोक्य वि उपसर्ग पूर्वक लोक धातु और ल्यप प्रत्यय, निक्षिप्य में नी उपसर्ग क्षिप धातु और ल्यप प्रत्यय, आगत्य के अंदर आ उपसर्ग गम धातु ल्यप प्रत्यय, शयित्वा के अंदर शी धातु त्वा प्रत्यय और लघुत्तमम के अंदर लघु और तम प्रत्यय। लघु धातु नहीं है विद्यार्थियों। चलिए अब हम आगे के प्रश्न को देखते हैं। आगे का प्रश्न विद्यार्थियों हमारे पास में है कि अधोलिखितानि कथनानि, जो लिखे हुए कथन है, नीचे लिखे हुए कथन है, कह का पुल्लिंग और स्त्रीलिंग, कह पुल्लिंग का और का स्त्रीलिंग का, कम काम च कथयति, किसने किसको कहा है। अब हमें एक कथन को लेना है और यह पता करना है कि यह किसने किसको कहा है। पूर्वम प्रातराशः क्रिय क्रियताम, पहले थोड़ा नाश्ता कर लो। यह किसने किसको कहा था? यह हमें पता है कि स्वर्ण काकः ने उस बालिका को कहा था। तो हमारा कह या का स्वर्ण काकः बालिकाम, किसने कहा? स्वर्ण काकः ने कहा। किसको कहा? बालिकाम को कहा। सूर्यातपे तंडुलान खगेभ्यो रक्ष, धूप में चावलों की रक्षा करो। किसने कहा था? उस वृद्धा ने। किसको कहा था? अपनी पुत्री को। तो उत्तर क्या होगा? वृद्धा और बालिकाम। किसने कहा? वृद्धा ने कहा। किसको कहा? बालिका को कहा। तंडुलान मां भक्षय, चावलों को मत खाओ। किसने कहा था? बालिका ने क्या कहा था। किसको कहा था? स्वर्ण काकः को कहा था। तो उत्तर क्या होगा? कह बालिका कम स्वर्ण काकम। अहम तुभ्यम तंडुल मूल्यम दास्यामि, मैं तुम्हें चावलों का मूल्य दूंगा। किसने कहा था? स्वर्ण काकः ने कहा था। किसको कहा था? बालिका को कहा था। तो कह स्वर्ण काकः कम बालिकाम। भो नीच काक अहम आगता मह्यम तंडुल मूल्यम प्रयच्छ। अरे नीच कव्य, मैं आ गई हूं, मुझे चावलों का मूल्य दो। किसने कहा था? लोभी बालिका ने कहा था। किसको कहा था? स्वर्ण काकः को कहा था। तो हमारा आएगा कह लुब्धा बालिका का और कम स्वर्ण काकम। यह हमारे प्रश्न का उत्तर होता है कि यह वाक्य किसने किसको कहा, यह हमने जाना। अब अगले प्रश्न की ओर देखते हैं।
अगला प्रश्न है विद्यार्थियों, उदाहरणम अनुसृत्य कोष्टकगतेषु पदेषु पंचमी विभक्तेः प्रयोगं कृत्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। जो उदाहरणों के अनुसार हमारे को एक उदाहरण उन्होंने दे रखा है, इस उदाहरण के अनुसार पंचमी विभक्ति का प्रयोग कर रिक्त स्थानों की पूर्ति हमें करनी है। अर्थात ये जो पद बने हुए हैं इनके अंदर पंचमी विभक्ति लिखनी है और पंचमी विभक्ति का रूप हमें इसके अंदर लिखना है। तो विद्यार्थियों, एक अपन ये जानने का प्रयास करते हैं सर्वप्रथम कि यह यहाँ पर पंचमी विभक्ति का ही प्रयोग क्यों हुआ है, किसी दूसरी विभक्ति का प्रयोग क्यों नहीं हुआ है। तो सर्वप्रथम चलिए हम जानते हैं। हमारे पास पहला आता है कि जहां से दूरीकरण हो उस कारक की अपादान संज्ञा होकर पंचमी विभक्ति होती है। जैसे यह एक गांव है, उस गांव के अंदर कुछ लोग रहते हैं, लेकिन उस गांव को छोड़कर वह दूसरे गांव में चले जाते हैं, अर्थात उन लोगों का इस गांव से दूरीकरण हो गया है और जहां पर दूरीकरण होगा वहां पर पंचमी विभक्ति होगी अपादान संज्ञा होकर। जहां से दूरीकरण होगा अर्थात वह यदि अगर यहां है, यहां से यहां चले गए तो यहां से दूरीकरण होगा तो यहां कौन सी विभक्ति आएगी, पंचमी विभक्ति। चलिए एक उदाहरण से समझते हैं। जन है वही आगच्छति, लोग बाहर आते हैं। अब कहां से आते हैं उसके अंदर पंचमी विभक्ति होगी। तो हमारा उत्तर क्या होगा विद्यार्थियों, ग्रामात। यह पंचमी विभक्ति हो गई ग्रामात, अर्थात लोग गांव से बाहर आते हैं। नद्यः निस्सरन्ति, नदियां बहती है। अब कहां से बहती है, तो पर्वतेभ्यः, पर्वतेभ्यः। अब आता है विद्यार्थियों पत्राणि पतंती, पत्ते गिरते हैं। अब पत्ते किससे गिरेंगे विद्यार्थियों, वृक्ष से। तो वृक्ष से पत्ते अलग हो गए हैं, तो क्या उत्तर होगा, वृक्षात पत्राणि पतंती। इन तीनों को अपन ने हल किया और किस आधार पे हल किया, हमें प्रश्न में सिर्फ इतना सा ही पूछा गया था कि पंचमी विभक्ति हमें यहाँ लिखनी है, लेकिन यहाँ पर पंचमी विभक्ति क्यों आई है यह हमने जाना और फिर उसके बाद हमने यहाँ पर पंचमी विभक्ति को लिखा। अगला प्रश्न, उन्होंने कहा कि भी और त्रा, भय और रक्षा अर्थ वाली धातुओं का प्रयोग होने पर अपादान संज्ञा होकर पंचमी विभक्ति होगी। अर्थात जहां पर भय और रक्षा अर्थ वाली धातुओं का प्रयोग होगा, अर्थात ऐसी धातुएं जिनका अर्थ भय और रक्षा होगा वहां पर पंचमी विभक्ति होगी। तो विद्यार्थियों विभेति और त्रायते यह दोनों भय और रक्षार्थ में प्रयुक्त होती है, तो यहां पर जो भी पद आएगा वह पर पंचमी विभक्ति का होगा। तो चलिए, बालक है सिंहात विभेति, बालक शेर से डरता है। ईश्वर है क्लेशात त्रायते, ईश्वर क्लेश से रक्षा करते हैं। चलिए, इसके बाद हमारे पास है कि वारण अर्थ वाली धातुओं का प्रयोग होने पर अपादान संज्ञा होकर पंचमी विभक्ति होती है। अब वही बात, वारण मतलब दूर करने के अर्थ में, तो प्रभु भक्तम पापात अर्थात पाप से निवारयति, दूर करते हैं। प्रभु भक्त को पाप से दूर करते हैं। विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हमने सर्वप्रथम प्रश्न निर्माण की प्रक्रिया को समझा, फिर उसके बाद में हमने प्रत्ययों के बारे में जाना, फिर हमने कहा काम प्रति अवदत ऐसे प्रश्न को हल किया और अंत में हमने पंचमी विभक्ति वाले प्रश्न को हल किया। अब विद्यार्थियों, हमारा यह पाठ यहीं पर पूर्ण होता है। अब हम अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ मिलेंगे। तो विद्यार्थियों, एक नए विषय के साथ अथवा नए के पाठ के साथ मिलते हैं हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा नौ में अंग्रेजी विषय में poem no man are foreign.
बच्चों, आज जिस पोएम की हम शुरुआत करने वाले हैं उसका नाम है नो मैन आर फॉरेन। तो चलो करते हैं इस पोएम की शुरुआत। Remember no man are strange. क्या बोल रहा है कवि? वो बोल रहा है कि याद रखना, कोई भी आदमी स्ट्रेंज नहीं है, अजनबी नहीं है। नो कंट्रीज फॉरेन, और ना ही कोई कंट्री फॉरेन है, यानी कि अलग है। Beneath all uniforms a single body breathes. सारी यूनिफॉर्म्स के अंदर, वर्दियों के अंदर, वर्दियों के बीनीथ यानी नीचे, अ सिंगल बॉडी ब्रीथ, एक ही शरीर श्वास लेता है। यानी कि हम सब, चाहे, अ, कोई भी वर्दी पहने हो, पर हम सब के क्या है, अंदर एक ही श्वास हम सब लेते हैं। Like us the land our brother walks upon is earth like this in which we shall all lie. हमारी ही तरह जहाँ पर क्या है, वो जो धरती है जहाँ पर हमारे भाई लोग वॉक करते हैं, चलते हैं, इज अर्थ लाइक दिस, वो ऐसी ही पृथ्वी है, in which we shall all lie, जहाँ पर हम सब लाई करेंगे, दफन करेंगे। तो बच्चों, कवि बताना चाह रहा है कि कोई भी और देश के लोग हों या देशवासी कोई भी हो, वो हमसे अलग नहीं है। हम सब एक ही धरती पर चलते हैं और एक ही धरती के अंदर हम सब दफन होंगे। तो यहाँ पे हमने क्या-क्या इंपॉर्टेंट शब्द पढ़े हैं, देखिए रिवाइज करते हैं। सबसे पहला है स्ट्रेंज। स्ट्रेंज का मतलब है अजनबी। फिर है बीनीथ। बीनीथ यानी कि नीचे। यूनिफॉर्म्स यानी कि वस्त्र। ब्रीथ्स यानी कि श्वास लेना।
लाई, लाई यानी कि दफन रहेंगे, दफन होंगे। They too aware of sun and air and water. तो बाकी सब ये जो लोग हैं वो भी क्या है, अवेयर हैं सूरज, हवा और वाटर को लेकर। अवेयर है का मतलब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अवेयर का मतलब है अनुभव करते हैं। तो ये जो सभी लोग हैं, जो बाकी सभी हमारे भाई बहन हैं बाकी देशों के, वो क्या करते हैं, उसी प्रकार से सूरज, हवा और पानी को अनुभव करते हैं। Are fed by peaceful harvest, by wars, by wars long winter starved. और उसी प्रकार से वो शांतिपूर्ण जो हार्वेस्ट होती है, जो उपज होती है, वो खाते हैं। और युद्ध के समय क्या रहते हैं, युद्ध के समय का जो लंबा शीतकाल होता है तब वो भूखे रहते हैं। Their hands are ours and in their lines we read. उनके हाथ हमारे ही हाथ है और उन्हीं की रेखाएँ हम पढ़ते हैं। A labour not different from our own. और उनका जो परिश्रम है वो हमारे परिश्रम से अलग नहीं है। यानी कि हर देश के लोग क्या कर रहे हैं बच्चों, सारे जो इंसान हैं वो उसी प्रकार से अनुभव करते हैं सूरज को, हवा को, पानी को, और उसी प्रकार से परिश्रम करते हैं जिस प्रकार से हम लोग। तो क्या-क्या यहाँ पे इंपॉर्टेंट शब्द हैं देखिए। सबसे पहला है अवेयर। अवेयर यानी कि अनुभव करना। फिर है स्टार्व्ड। स्टार्व्ड यानी कि भूखे रहते हैं। फिर है लेबर। लेबर यानी कि परिश्रम। Remember they have eyes like ours that wake और sleep and strength that can be won by love. और क्या बता रहे हैं वो कवि? कवि बोल रहे हैं कि याद रखना उनकी आँखें भी हमारी ही जैसे होती हैं जब वो उठती हैं, यानी कि हम उठते हैं हमारी जैसी आँखें वैसी ही उनकी आँखें हैं। और स्लीप, चाहे हम सोएँ तब भी उनकी आँखें वैसी ही हैं। And strength, strength that can be won by love. और उनके अंदर वो ताकत है जो कि जीती जा सकती है प्रेम से। यानी कि अगर आप किसी व्यक्ति से प्रेम करते हैं तो उस प्रेम से आप किसी भी ताकत को, किसी भी व्यक्ति को जीत सकते हैं, अपना बना सकते हैं। In every land is common life that all can recognise and understand. हर धरती पर, हर लैंड पर, यानी हर ज़मीन पर, चाहे वो किसी भी देश की हो, एक आम ज़िंदगी ही जीती है बच्चों। यानी कि हर वहाँ पे हर, अ, धरती पर, हर ज़मीन पर, हर देश की क्या होता है, एक ही प्रकार का जीवन चल रहा होता है। दैट ऑल कैन रिकॉग्नाइज, जो कि हर व्यक्ति पहचान सकता है, एंड अंडरस्टैंड, और समझ सकता है। तो यहाँ पे क्या-क्या शब्द हैं देखिए। पहला है रिकॉग्नाइज यानी कि पहचानना।
Let us remember whenever we are told to hate our brothers, it is ourselves that we shall dispose, betray and commend. तो क्या बोल रहे हैं कवि? वो बता रहे हैं कि हमें याद रखना चाहिए whenever we are told, जब भी हमें बोला जाता है टू हेट our brothers, कि हम नफरत करें अपने भाइयों से, यानी कि सभी देशों के लोगों से। हमें अगर बोला जाता है कि भाई उस देश के व्यक्ति से नफरत करना है तो याद रखना अगर हम ऐसा करते हैं it is our selves, तो हम खुद से ही नफरत कर रहे हैं। That we shall disposes, betray and condemn. और क्या कर रहे हैं, ये हम खुद के साथ ही कर रहे हैं, डिस्पोज, खुद को ही वंचित कर रहे हैं, धोखा दे रहे हैं और कंडेम कर रहे हैं, बुरा बता रहे हैं। यानी कि अपने भाइयों से अगर हमें नफरत करने को बोला जा रहा है, सारे जो पृथ्वी निवासी हैं उनसे नफरत करने को बोला जा रहा है, इसका मतलब हम खुद को ही धोखा कर रहे हैं, खुद के, खुद को ही बुरा बना रहे हैं। Remember we who takes arms against each other, हम लोग जो हथियार उठा लेते हैं एक दूसरे के खिलाफ। अब आगे क्या कर रहे हैं बच्चों, कवि क्या बोलना चाहते हैं वो अभी हम जानते हैं। पहले ये जो तीन शब्द हैं इन्हें रिवाइज करते हैं। सबसे पहला है डिस्पोजेस। डिस्पोजेस यानी कि वंचित करना। फिर है बिट्रे। बिट्रे यानी कि धोखा देना। फिर आता है कंडेम। कंडेम यानी कि बुरा बताना। It is the human earth that we defile. तो बच्चों याद रखिएगा, अगर हम एक दूसरे के खिलाफ हथियार उठाते हैं तो हम इस पृथ्वी को ही डिफाइल कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? अपवित्र कर रहे हैं। और hells of fire and dust outrage the innocence. हम ये जो नरक बना देते हैं उससे क्या हो जाता है? आउटरेज द इनोसेंस, वो अत्याचार करता है निर्दोषों पर। Of air that is everywhere of our own, और उस हवा में भी क्या फैला देता है? अत्याचार, जो कि हमारी अपनी है। Remember no man are foreign and no country strange. तो याद रखना, कोई भी आदमी अजनबी नहीं है और कोई भी देश फॉरेन नहीं है, अलग नहीं है। तो यहाँ पे क्या क्या हमने पढ़े हैं मीनिंग्स देखिए। सबसे पहला है डिफाइल। डिफाइल यानी कि अपवित्र करना। फिर है हेल्स यानी कि नरक। फिर आता है आउटरेज। आउटरेज यानी कि अत्याचार। फिर है इनोसेंस। इनोसेंस मतलब निर्दोष या फिर अबोध। तो बच्चों कवि ये बोलना चाह रहा है कि भाई आप कहीं पर भी रहो, जो बाकी देश के लोग हैं वो आपके भाई ही हैं, वो अजनबी नहीं है, वो इसी प्रकार से सांस लेते हैं, इसी प्रकार से जगते हैं, सोते हैं जैसे कि आप, और वो उसी प्रकार से परिश्रम कर रहे हैं जैसे कि आप लोग करते हैं। और अगर आपको बोला जाता है आप एक दूसरे से नफरत करें, एक दूसरे के खिलाफ हथियार उठाएं, तो आपको याद रखना होगा कि आप वो नफरत खुद के साथ कर रहे हैं और ऐसी नफरत में आप पृथ्वी को क्या कर रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं बच्चों, और निर्देश लोग, निर्दोष लोगों पर अत्याचार कर रहे हैं। तो बच्चों अब मिलेंगे अगले वीडियो में और करेंगे इस पोएम के क्वेश्चन आंसर्स। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा दस में सामाजिक विज्ञान विषय में जल संसाधन भाग पाँच छः।
आज के वीडियो में हम अध्ययन करेंगे Rajasthan की महत्वपूर्ण मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना का। दो नंबर में इस पर टिप्पणी पूछी जा सकती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जल स्वावलंबन से क्या तात्पर्य है। भूमिगत जो जल होता है, सतही जो जल है, उसका उचित प्रबंधन करना, उसका संरक्षण करना क्या कहलाता है? जल स्वावलंबन कहलाता है। इसमें जो परंपरागत जल संरक्षण के साधन हैं उनका पुनर्विकास भी शामिल होता है। तो स्थानीय स्तर पर जल का समुचित प्रबंधन करने के लिए भारत सरकार ने एक अभियान शुरू किया, जल क्रांति अभियान। ठीक इसी तरह से ही Rajasthan सरकार ने भी जल के संरक्षण हेतु मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना प्रारंभ की। तो हम देखते हैं कि मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना प्रारंभ की गई जनवरी 2016 में, और इस योजना का महत्वपूर्ण लक्ष्य था कि जो भूमिगत जल स्तर गिरता जा रहा है गांव में, तो उस लगातार गिरते हुए भूजल स्तर को क्या करना, नियंत्रित करना। साथ ही बारिश का व्यर्थ बहता हुआ पानी, उस व्यर्थ बहते हुए बारिश के जल का संग्रहण करने के उद्देश्य से यह योजना प्रारंभ की गई। इस योजना के तहत जो वहाँ के स्थानीय लोग थे, ग्रामीण समुदाय, स्वयंसेवी संस्थाएं, भामाशाह, इनका सहयोग लेकर के जल संरक्षण के अनेक साधनों का निर्माण किया गया, जैसे कि नाड़ियाँ, तालाब, टांके, खड़ीन व कुएं बनाए गए। साथ ही जो परंपरागत साधन थे जो कि टूट फूट चुके थे, उनका पुनर्विकास किया गया, उनकी भी मरम्मत की गई। इसी के साथ ही इसमें स्थानीय चारागाहों का विकास किया गया, वृक्षारोपण के अनेक कार्यक्रम भी चलाए गए और लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से क्या किया गया, अनेक नुक्कड़ नाटक और जितने भी मेले, रैलियां इत्यादि के माध्यम से ग्रामीणों को जल संरक्षण के प्रति जागरूक किया जा सकता था, वो सब इस कार्यक्रम के अंतर्गत किया गया। तो हमें इतना ही लिखना है कि योजना कब प्रारंभ हुई, योजना के अंदर किस तरह से जल का संरक्षण किया गया। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, खड़ीन क्या है, प्रकाश डालिए। तो खड़ीन सबसे पहली लाइन यही लिखनी है कि Rajasthan में परंपरागत जल संरक्षण का महत्वपूर्ण साधन है, जो कि सर्वप्रथम जैसलमेर में पालीवाल ब्राह्मणों के द्वारा अपनाया गया। इसमें पहाड़ी भागों में कच्ची या पक्की दीवार बना करके बारिश के जल को रोका जाता है और इसी के साथ ही दीवार में थोड़ी जगह छोड़ दी जाती है, तो जो अतिरिक्त जल होता है वो इससे लगती हुई दूसरी खड़ीन भूमि को प्राप्त हो जाता है। चूँकि यहाँ पर पानी रहता है, भूमि में नमी बनी रहती है, इसलिए यहाँ पर रबी व खरीफ की फसलें आसानी से पैदा हो पाती हैं। इसी के साथ ही इनके किनारों पर जो बेरियां बनी होती हैं, उन बेरियों से गर्मियों में पेयजल भी मिलता रहता है।
सेकंड क्वेश्चन है, बावड़ी क्या है? तो पहली लाइन तो सब में कॉमन आएगी, राजस्थान में जल संरक्षण की परंपरागत विधि। ये चतुष्कोणीय हो सकती हैं, गोलाकार हो सकती हैं। इनके मध्य में आंगन नुमा भाग होते हैं जिन तक पहुँचने के लिए सीढ़ियाँ बनी होती हैं। इन सीढ़ियों पर कलात्मक झरोखे बने होते हैं और उन झरोखों में जल देवता की मूर्तियाँ रखी होती हैं। तो जब हम बात करते हैं बावड़ी की तो इस तरह से हमें इसकी विशेषताएँ बतानी हैं, कुछ उदाहरण भी देने हैं, जैसे कि आभानेरी की चाँद बावड़ी और जोधपुर की तापी बावड़ी। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल स्वावलंबन की आवश्यकता क्यों होती है? क्यों होती है भाई जल स्वावलंबन की आवश्यकता? हमने देखा कि वर्तमान में भूजल स्तर लगातार गिरता जा रहा है, साथ ही जो परंपरागत जल स्रोत थे उनकी दुर्दशा हो गई है, टूट फूट हो गई है, जनसंख्या बढ़ रही है, जल संकट उत्पन्न हो गया है। अतः जल संकट को दूर करने के लिए, साथ ही जल के समुचित प्रबंधन के लिए जल स्वावलंबन की आवश्यकता हुई। बीसलपुर परियोजना पर प्रकाश डालिए। हमने देखा कि टोंक जिले में बनास नदी पर बीसलपुर बाँध का निर्माण किया गया और जिससे टोंक, सवाई माधोपुर, जयपुर व अजमेर के जिलों को, इनकी तहसीलों को पेयजल और सिंचाई की सुविधा प्राप्त हुई। भारत में कौन सी परियोजनाएँ हैं बहुउद्देशीय जिनका संचालन केंद्र सरकार द्वारा किया जाता है? क्या तो क्वेश्चन ऐसे पूछ ले, या फिर राज्य सरकार द्वारा संचालित बहुउद्देशीय परियोजनाओं को बताइए। तो इस तरह से जैसा क्वेश्चन आए उसी के अकॉर्डिंग आपको लिखना है। यहाँ मैंने दोनों ही दे दी हैं। केंद्र सरकार की महत्वपूर्ण परियोजनाओं में हमने देखी थी भाखड़ा नांगल परियोजना, दामोदर घाटी परियोजना और हीराकुंड परियोजना। नाम लिखने हैं सिर्फ। राज्य सरकार की योजनाओं में हम देखते हैं चंबल घाटी परियोजना जो कि राजस्थान और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है, सरदार सरोवर परियोजना राजस्थान मध्य प्रदेश गुजरात की संयुक्त परियोजना और माही परियोजना जो कि राजस्थान और गुजरात की परियोजना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राजस्थान में जल संरक्षण की तकनीक को क्यों अपनाया गया है? क्योंकि जल संरक्षण की जो तकनीक है वो राजस्थान में क्यों अपनाई गई, उसके कारण बताइए। तो हमने देखा कि जो राजस्थान का अधिकांश भाग है वो मरुस्थलीय है और यहाँ लगभग अकाल व सूखे की समस्या बनी ही रहती है। अतः पेयजल व सिंचाई हेतु राज्य में जल संरक्षण की तकनीकों जैसे कि बावड़ी हुई, नाड़ी हुई, जोहड़ हुआ, इनको अपनाया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, चंबल घाटी परियोजना पर टिप्पणी लिखिए। सबसे पहली लाइन हमें यही लिखनी है कि यह राजस्थान में मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। इसमें चंबल नदी पर तीन बाँध व एक बैराज बनाया गया है और तीनों बांधों के हमें नाम बता देने हैं। गांधी सागर बाँध जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है, राणा प्रताप सागर बाँध जो कि चित्तौड़ में स्थित है और जवाहर सागर बाँध जो कि बूंदी और कोटा की सीमा पर स्थित है, यहाँ पे कोटा भी लिख लेना, तथा एक बैराज है जो कि कोटा में बनाया गया है। नेक्स्ट है, नाड़ी क्या है, संक्षेप में प्रकाश डालिए। इस तरह से पूछा जा सकता है या पूछ लेंगे कि नाड़ी की विशेषताएँ बताइए, टांके की विशेषताएँ बताइए। किसी भी तरह से पूछे क्वेश्चन आंसर सेम आएगा।
नाड़ी तालाब का छोटा रूप होती है और अधिकांशतः पश्चिमी राजस्थान में पाई जाती है। इनकी गहराई लगभग चार से पाँच मीटर होती है। चूँकि गहराई कम होती है और साथ ही बारिश के साथ जो मिट्टी आती है वो इसमें इकट्ठी हो जाती है, तो इसके कारण इनको हर वर्ष साफ करने की, गहरा करने की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, टांका क्या है? उस योजना का नाम बताइए जिसके अंतर्गत टांकों का निर्माण किया गया। तो टांका जल संरक्षण का महत्वपूर्ण साधन पश्चिमी राजस्थान में। इसमें प्रत्येक घर या खेत में पाँच से छह मीटर गहरा खड्डा खोदा जाता है जल संरक्षण के लिए, उसे ही टांका कहा जाता है। इसके ऊपरी भाग को पत्थर या अन्य किसी वस्तु से ढका जाता है। अंदरूनी भागों में जल का रिसाव न हो इसके लिए राख और बजरी का लेप किया जाता है। और इसमें बारिश के जल को, चाहे वो छत से आ रहा हो या अगोर से आ रहा हो, उस जल का इसमें संग्रहण किया जाता है। और हम जब देखते हैं कि किस योजना के तहत टांकों का सर्वाधिक निर्माण किया गया, तो जल स्वावलंबन योजना के तहत इन टांकों का निर्माण किया गया, मतलब अधिक संख्या में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेरी या छोटी कोई क्या है, प्रकाश डालिए। तो पश्चिमी राजस्थान में अगेन पश्चिमी राजस्थान में जल संरक्षण का महत्वपूर्ण साधन, और पश्चिमी राजस्थान में भी कहाँ पर, बाड़मेर और जैसलमेर में। तो जो ये बेरी होती हैं ये तालाब में या खड़ीन में, जो खड़ीन भूमि हमने देखी थी उसमें ये पाँच से छः मीटर गहरा खड्डा खोदकर बनाई जाती हैं। इनमें जल का संग्रहण किया जाता है। इनकी दीवारों को पत्थर से बांध दिया जाता है ताकि भूमिगत जल रिसकर आता रहे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जोहड़ क्या है? तो हरियाणा के क्षेत्र में शेखावाटी, सीकर, चूरू, झुंझुनू के क्षेत्र में जल संरक्षण का महत्वपूर्ण साधन है जोहड़। ये टांके के समान ही होता है, लेकिन इसमें और टांके में ये अंतर है कि टांके के ऊपरी भाग को हम ढकते हैं, इसमें ऊपरी भाग नहीं ढका जाएगा। इसका ऊपरी भाग टांके की तुलना में बड़ा होता है, गोलाकार होता है, ठीक है। और इसमें जो बारिश का जल इकट्ठा होता है उसे पशु और मनुष्य के लिए पेयजल हेतु उपयुक्त किया जाता है, उसका उपयोग लिया जाता है। अभी कुछ ऐसे क्वेश्चंस थे जो और दो नंबर के हिसाब से बन रहे हैं, वो हमने शुरुआत में देखे, वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भी कोई छोटे-छोटे क्वेश्चन बन रहे हैं जो कि लग सकते हैं, तो इस, मैंने उनको एक साथ ही दे दिया है संक्षिप्त टिप्पणी के रूप में। सिंगल ही आएंगे वो, जैसे कि आ गया जाखम परियोजना पे संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, या आ गया माही बजाज सागर परियोजना पे टिप्पणी लिखिए, है ना, तो थोड़ा अभ्यास भी हो जाएगा। पहला है जाखम परियोजना। इसे जाखम नदी पर निर्मित, इसमें जाखम नदी पर बांध बनाया गया और इस बांध से जो Udaipur है, चित्तौड़गढ़ है और प्रतापगढ़ है, इनके आदिवासी क्षेत्रों को सिंचाई की सुविधा प्राप्त हुई है। माही बजाज सागर परियोजना राजस्थान और गुजरात की संयुक्त परियोजना है और इसका लक्ष्य है डूंगरपुर और बांसवाड़ा के आदिवासी क्षेत्रों का विकास करना। इसमें माही नदी पर दो बांध बनाए गए हैं, कडाना बांध गुजरात में और माही बजाज सागर जो कि बांसवाड़ा में बनाया गया है।
नेक्स्ट है, इंदिरा गांधी परियोजना पर टिप्पणी लिखिए। पश्चिमी राजस्थान में पेयजल व सिंचाई की सुविधा हेतु सतलज और व्यास नदी के संगम पर हरिके बैराज से यह नहर निकाली गई है। यह एशिया की सबसे बड़ी मानव निर्मित नहर है। इसके दो भाग हैं, राजस्थान नहर व मुख्य नहर। और पेयजल व सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराने हेतु इस नहर से राजस्थान में नौ शाखाएँ और नौ फीडर नहर, नौ जो लिफ्ट नहर है वो निकाली गई हैं। फीडर नहीं, याद रखना, लिफ्ट नहर। नेक्स्ट है हमारा पांचना बाँध। यह मिट्टी का बाँध है जो कि करौली में पाँच नदियों के संगम पर बना है। पाँच नदियाँ कौन कौन सी हैं? बरखेड़ा, भद्रावती, माची, भैंसावट तथा अट्टा। ठीक है, नेक्स्ट है भाखड़ा नांगल परियोजना पर संक्षिप्त टिप्पणी करिए। तो यह पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। इस योजना के तहत भाखड़ा बाँध बनाया गया है हिमाचल प्रदेश में और नांगल बाँध पंजाब में बनाया गया है। और ये दोनों बाँध बना करके सिंचाई, विद्युत व पेयजल की सुविधा विकसित की गई है। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन परियोजना पर टिप्पणी करिए। तो गाँव में लगातार गिरते हुए भूजल स्तर में वृद्धि करने के लिए, बारिश के जल का उचित संरक्षण करने के लिए मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना जनवरी 2016 में शुरू की गई। इसमें स्थानीय लोगों, भामाशाहों के सहयोग से परंपरागत जो जल संरक्षण के साधन है, टांके, नाड़ी, तालाब इत्यादि का निर्माण किया गया। तो इस तरह से बच्चों जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन रहे थे चैप्टर से, उनका हमने अभ्यास किया। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। धन्यवाद।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा नौ में संस्कृत विषय में बुक शेमुषी प्रथमो भागः से स्वर्ण काकः व अंग्रेजी विषय में poem no man are foreign व कक्षा दस में सामाजिक विज्ञान विषय में जल संसाधन भाग पाँच छः। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा नौ में सामाजिक विज्ञान विषय में बुक अर्थशास्त्र से पालमपुर गाँव की कहानी भाग आठ, नौ व कक्षा दस में संस्कृत विषय में शुचि पर्यावरणम भाग पाँच व सिंधी व्याकरण विषय में अद्दू।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.